Hello Dosto, Maths With Arun में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चक्रवर्ती ब्याज वाले चैप्टर से टाइप नाइन के क्वेश्चंस को। और दोस्तों इससे पहले हमने टाइप एट तक के अलग अलग टाइप के अलग अलग क्वेश्चंस का वीडियो अपलोड कर दिया है। यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। चलिए हम शुरू करते हैं टाइप नाइन का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, किसी निश्चित धन पर बारह से एक बटा दो प्रतिशत ब्याज की दर से चालीसवें साल का चक्रवर्ती ब्याज चौंसठ सौ रुपये है, तो इकतालीसवें साल का चक्रवर्ती ब्याज ज्ञात करो। हमें क्या कहा है क्वेश्चंस में, कोई धनराशि थी जिस पर बारह से एक बटा दो प्रतिशत की दर से, किस बारह से एक बटा दो प्रतिशत की दर से चालीसवें साल का चक्रवर्ती ब्याज कितना बनता है, वो बनता है चौंसठ सौ रुपये। तो हमें इकतालीसवें साल का चक्रवर्ती ब्याज ज्ञात करना। तो दोस्तों आप इसे सीधा भी कर सकते हैं, अगर लगातार हमने वर्ष का निकाला, अगर हम चौंसठ सौ का अगर हम चौंसठ सौ का बारह से एक बटा दो परसेंट बारह से एक बटा दो परसेंट को सोल्व करते हैं तो कितना होता है, एक बटा आठ होता है। आठ से कटेगा बारह, आठ से कटेगा चौंसठ, कितनी बार, आठ नौ उठे चौंसठ, यानी कि आठ सौ, यानी कि कितना ब्याज बनेगा, चौंसठ सौ का ब्याज बनेगा आठ सौ रुपये। कितना बनेगा, आठ सौ। इन आठ सौ का आपको क्या करना है, चौंसठ सौ में ऐड कर दोगे तो आपको आ जाएगा कितना, बहत्तर सौ रुपये। ये किस वर्ष का आ जाएगा, ये इकतालीसवें वर्ष का आ जाएगा, क्योंकि हमें चालीसवें वर्ष का ब्याज कितना दिया था, चालीसवें वर्ष का ब्याज चौंसठ सौ दिया था। एक तो ये मेथड इसको ऐसे कर सकते हैं, एक मेथड और मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ रेशो मेथड से आपको इसे कैसे करना है। अगर आप इसे रेशो मेथड से करना चाहे तो आपको क्या करना है कि पहले परसेंटेज को सोल्व करना। हमें कितना परसेंटेज दिया है, बारह से एक बटा दो परसेंट। अगर हम बारह सही एक बटा दो परसेंट को अगर हम सोल्व करते हैं तो ये कितना होता है, ये होता है एक बटा आठ। तो हम क्या मान लेंगे कि मूलधन जो है ना, आठ जो बटे में आता है उसको हम क्या मानते हैं, उसे हम मानते हैं मूलधन। तो इसको मान लेंगे मूलधन, और ऊपर ये क्या बनेगा, ये बनेगा अपना ब्याज बनेगा। क्या बनेगा, ऊपर का होगा ब्याज और नीचे वाला बन जाएगा अपना प्रिंसिपल। तो मैं इसको सीधा शॉर्ट से लिखता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ चालीसवें वर्ष का ब्याज प्लस यहाँ पर हम लिख लेंगे इकतालीसवें वर्ष का। तो हम देखते हैं कि आठ के ऊपर हम यहाँ पर सोल्व करते हैं इसको, तो देखते हैं कि आठ के ऊपर हमें कितने का ब्याज मिल रहा है। आठ के ऊपर ब्याज मिल रहा है हमें एक का। तो हम यहाँ चालीसवें वर्ष की जगह लिखेंगे आठ और इकतालीसवें वर्ष की जगह क्या लिख लेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे हम नौ, क्योंकि आठ जो है ना ये चालीसवें वर्ष का मूलधन माना या इसे ब्याज भी मान सकते हैं क्वेश्चंस के हिसाब से। तो आठ के ऊपर हमें ब्याज कितना मिला, एक मिला। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कितना, आठ में एक ऐड करेंगे तो नौ हो जाएगा। जबकि हमें क्या कहा है कि आठ की वैल्यू हमें कितनी दी, चालीसवें वर्ष का चक्रवर्ती ब्याज कितना दिया, चौंसठ सौ रुपये हमें दिया। तो हम यहाँ पर सोल्व करते हैं, अगर हमें आठ की वैल्यू दी है कितना, चौंसठ सौ रुपये अगर हमें आठ की वैल्यू दी है तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल सकते हैं। आठ से सोल्व करेंगे, आठ एक कम आठ, आठ से चौंसठ कटेगा कितनी बार, आठ बार, यानी कि आठ सौ रुपये आ जाएगा किसकी, एक की वैल्यू।
एक बराबर आठ सौ है। तो हमें निकालना कौन से वर्ष का, इकतालीसवें वर्ष। इकतालीसवें वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज का रेशो में क्या आया, हमारा आया है नौ। तो हम क्या करेंगे, नौ में अगर हम नौ में यहाँ पर आठ सौ से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, नौ आठ बहत्तर, यानी कि सात हज़ार दो सौ इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चंस का आंसर होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको दोनों तरीके से क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए हम इसी टाइप का एक क्वेश्चंस और सोल्व करते हैं ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से क्वेश्चन समझ में आ जाए। अगला क्वेश्चन है, किसी निश्चित धन पर नौ से एक बटा दस परसेंट ब्याज की दर से सातवें साल का चक्रवर्ती ब्याज पंद्रह सौ साठ रुपये है, तो छठे साल का चक्रवर्ती ब्याज ज्ञात करो। हमें क्वेश्चंस में क्या कहा है, हमें क्वेश्चंस में कहा है किसी निश्चित धन पर चक्रवर्ती ब्याज नौ से एक बटा दस परसेंट, सॉरी दोस्तों यहाँ पर नौ से एक बटा ग्यारह परसेंट होगा, एक बटा दस परसेंट नहीं होता है क्योंकि परसेंटेज अपने आप में हंड्रेड परसेंट को सोल्व करते हैं तो ग्यारह नम निन्यानवे और एक सौ बटा ग्यारह आएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, नौ से एक बटा ग्यारह परसेंट। तो हम इसे सोल्व करते हैं, अगर हम यहाँ पर नौ से ही एक बटा ग्यारह परसेंट को सोल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा हमारा एक बटा ग्यारह। तो हमें कितने वर्ष की बात की, छठे वर्ष और सातवें वर्ष। तो हम यहाँ पर क्रम से लिख लेते हैं। यहाँ पर हमें छठे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकाल के लिखना है और सातवें वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज हमें कितना दिया है वो हम यहाँ पर लिखेंगे। लेकिन हम जानते हैं दोस्तों कि चक्रवृद्धि ब्याज जो होता है वो ब्याज के ऊपर ब्याज लगता है। मान लीजिए अगर हमने रेशियो से सोल्व किया है, दर को सोल्व किया तो कितना आया, एक बटा ग्यारह आया। तो ग्यारह के ऊपर ब्याज कितना लग रहा है, एक का लग रहा है, तो ये कितना हो जाएगा बारह। ये बारह कौन से वर्ष का, ये आएगा सातवें वर्ष का। यहाँ पर हम लिखेंगे बारह को कौन से वर्ष का, सातवें वर्ष का। इसको एक बार और समझते हैं कि जो यहाँ पर बटे में दस ग्यारह आ रहा है, ये ग्यारह के ऊपर एक का ब्याज ब्याज बन रहा है। हमेशा दर सेम रहती है, लेकिन जो बटे में आ रहा है वो उसे मूलधन मानते हैं, जबकि ऊपर वाला ब्याज रहता है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि ग्यारह में एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा बारह। ये कौन से वर्ष का होगा, ये ब्याज बन रहा है टोटल अपना सातवें वर्ष का, कितना बारह हो रहा है रेशो मेथड से, जबकि छठे वर्ष का कितना होगा, छठे वर्ष का अपना बनेगा दस, सॉरी दस नहीं ग्यारह बनेगा, क्योंकि बटे में जो आ रहा है उसी वैल्यू को लिखते हैं। तो हम यहाँ पर इसको आगे सोल्व करते हैं तो हमें क्वेश्चंस में दिया है कि सातवें वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना दिया है, पंद्रह सौ साठ रुपये। अगर हम यहाँ से बारह की वैल्यू अगर हमें पंद्रह सौ साठ रुपये दी है तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल सकते हैं। एक की वैल्यू आएगी बारह, एक कम बारह, तीन बचेगा, बारह तेरह छत्तीस, यानी कि एक सौ तीस आ जाएगी। एक बराबर अगर एक सौ तीस है तो हमें छठे वर्ष का निकालना, तो हम क्या करेंगे, ग्यारह में एक सौ तीस से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा जीरो, तेरह एक कम तेरह, तीन से और तेरह और एक हो जाएगा चौदह, यानी कि चौदह सौ तीस हमारा आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको दोनों क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे और इस क्वेश्चंस को अगर आप डायरेक्ट भी करना चाहो तो कर सकते हो।
तो हम यहाँ पर इसको सीधा एक बार डायरेक्ट करके भी मैं आपको बता देता हूँ, सेम ही आंसर आना है। इसको थोड़ा हम छोटा कर लेते हैं। हमें क्या करना है कि जो हमें रेशो दिया है उस रेशो मेथड से सोल्व करना है। तो अगर हम यहाँ से सोल्व करेंगे, नौ से एक बटा ग्यारह परसेंट को सोल्व करेंगे तो ग्यारह सही, सॉरी यहाँ हो जाएगा एक बटा ग्यारह, यानी कि यहाँ पर हम इसको एट करेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, ये बारह, कितना हो जाएगा यहाँ पर बारह बराबर हमें कितने सातवें वर्ष की दी है, बारह बराबर कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह सौ साठ हो जाएगा, जबकि एक बराबर हम निकालेंगे कितना हो जाएगा, ये आएगा एक सौ तीस, जबकि हमें जो बटे में वैल्यू दी है उसका निकालना है तो ग्यारह में एक सौ तीस का हम डिवाइड करेंगे तो वही आएगा चौदह सौ तीस। आप इसे इस तरीके से भी सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको टाइप नाइन के दोनों क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। और दोस्तों यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।